चुनावों में लगतार हार और अब यूवाओं की ओर देखने को तैयार बहुजन समाज पार्टी की कोशिशों पर सेंध लग सकती है कहा जा रहा है कि 2024 लोग सभा चुनाव से पहले मायावती की पार्टी यूवाओं पर खास फोकस कर रही है बस्पा के ये गतिविधियां भी ऐसे समय पर हो रही है जब भीम आर्मी चीफ चंदर शेखर आजाद भी उताप्रदेश में सक्रिये हो रहे हैं वह पूरे राज्ये में यूवाओं को एक जट कर रहे हैं और उनके फोकस में दलित और मुसल्मान हैं बस्पा के राश्ये संयोजक और मायावती के भतीजे 31 वर्षी आकाश आनंद ने 12 जनवरी को ट्वीट किया था एक मजबूत देश बनाने और जाती अत्याचार खत्म करने के लिए यूवाओं को आगे आना होगा आदर्निय मायावती जीने इसलिय मिशन की सफलता के लिए बीएसपी में 50 प्रतिशत यूवाओं के भागीदारी का आवाहन किया है यूवाओं ही बीएसपी और देश का भविश्य हैं अटकले लगाई जा रही है कि आगामी शहरी निकाय और लोकसभाचिनाओं में बस पर टिकेट देने में यूवाओं को प्रात्मिक्ता दे सकती है खास बात है कि आजाद भी राजनीतिक रूप से खासे सक्रिये नजर आ रहे हैं हाली में उन्होंने राजधाने लखनों में समाजवदी पार्टी प्रमुक अखले श्यादव से मुलाकात की थी साथ ही वहां राजध्ये लोगदल के अध्यक्ष जैंत चौदरी से भी मिल चुके हैं इसके अलावा वहार रामपूर और खतौली विधान सभा अपचुनाओं में सपा और रालोद उमीद्वारों के लिए प्रचार भी कर चुके हैं हाला कि सपा ने रामपूर गवा दिया लेकिन रालोद खतौली जीत गई कहा ज़ा रहा है कि यह बस्पा के लिए संकित हो सकते हैं कि उपचुनाओं से दूर रहने पर दलीतों ने रालोद का समर्थन किया और मैनपूरी में सपा के साथ गए रालोद प्रमुक ने दावा किया था कि आजाद समाज पार्टी 2024 लोकसभा और 2027 यूपी चुनाओं में सपा रालोद गडबंधन का हिस्सा होगी खास बात है कि इससे पहले बस्पा भी दोनों दलों के साथ 2019 में गडबंधन में रह चुकी है इधर आनंद फिजिकल यूपी के बाहर राज्जियों का दोरा कर रहे हैं और यूवाओं सियासी ध्यान लगा रहे हैं साथिवा प्रदेश और मंडल एकाईयों के साथ बैठक की भी कर रहे हैं बस्पा के प्रवक्ता का धर्मवीर चौधरी का कहना है कि पार्टी संगठन में यूवा और जुझारू नेताओं को बढ़ाएगी